सन 2006 में एक हमारे देश की टेलिफोन कंपनी थी जिसका नाम था एरसेल उसने अपनी कंपनी को बेच दिया मलेशिया की एक कंपनी थी माक्सिस उसके हाथो और ये सौदा था करीब 4,000 करोड रुपे गा अब जब से ये डील हुआ तब से आज तक यह डील जो है वो भैंकर विवाद का विशे बना रहा है विवाद के 3-4 मुख्य विंदू है नमबर एक के किस परिस्थिती में भारतिय कंपनी ने विदेशियों को अपना शेयर बेचा ये पहला विवाद का विशे है अब उसके विस्तार में मैं इसलिए नहीं जाना चाहता हूँ कि उसकी जाच कहीं और हो रही है दूसरा जो विवाद का विशे बना वह यह बना कि उस समय के नियम के अनुसार सरकारी नियम के अनुसार भारतिय कंपनी में विदेशी पूजी 74% से जादा नहीं हो जाते हैं आज भी वही नियम है लेकिन जिस मलेशियन कंपनी ने मैक्सिस ने इसको खरीदा उसने मलेशिया के स्टॉक एक्शेंज में ये रिपोर्ट दिया घोशना की कि उसने 99.3% इसमें शेर खरीदिया 99.3% कब कैसे खरीदा जबकि सीमा थी 74% और डॉक्यूमेंट्स हैं जो प्रूव करती है कि उन्होंने इस प्रकार की घोशना बोर्शे मलेशिया में की उसके बाद उन्होंने इसका जो एक्सेस था जो अधिक था उसको सस्ते दाम पर किसी भारतिय को दे दिया ये अभी जाज का विशे है और सबसे जो इसमें एक बात सामने आई है और मैं मैडम आप जानते हैं कि मैं कई दिनों से इस सदन में इस विशे को उठाने के अनुमती मांगता रहा हूँ क्योंकि अख़बारों में ये विशे छपता रहा मुझे अफसो से ये कहते हुए क्योंकि मैं मांता हूँ कि ये हमारी जो पार्लिमेंटरी परंपराय रही है संसद की परंपराय रही है उसका इसमें घोर उलंगन हुआ है कि हमें इजाजत नहीं मिली इस विशे को यहां उठाने के लिए लेकिन जब अख़बारों में ये ख़बर छपी तो वित्मंत्राले में इसके बारे में एक प्रेश विज्यप्ति जारी करके अपनी सफाई पेश की विशे यह था कि Foreign Investment Promotion Board की स्विकृति 2006 में इस डील को मार्च के महीने में मिली या अक्टूबर के महीने में ये एक विवाद का विशे है लेकिन सदन में ये विशे नहीं आया क्योंकि मुझे अनुमती नहीं मिली उठाने को और सदस्यों को अनुमती नहीं मिली और संसद जब चल रहा है तब अलग से वित्मंत्राले इसके बारे में प्रेश विज्यप्ति जारी करके सफाई पेश कर रहा है जो वित्म अंत्राले ने सफाई पेश की है जो चत्थे रखे हैं उसको मीडिया ने चालेंज किया और कहा है वित्म अंत्राले गलत बयानी कर रहा है यह सही नहीं है कि यह अप्रूबल FIPB का मार्च में मिला यह FIPB का अप्रूबल 2006 के October महीने में मिला और उन्होंने इसके बारे में जितने documents हैं उसको भी देश के सामने रखा है अब यह विवाद कि मार्च में मिला कि October में मिला यह गंभीर विवाद क्यों हो गया यह गंभीर विवाद यह इसलिए हो गया कि इसी बीच में उस समय के जो वित्तमंत्री थे उनके सुपुत्र ने 5% शेयर इस कंपनी का ले लिया खरिद लिया किस कीमत पर खरिदा कुछ पता नहीं और मैं मानता हूँ कि अभी अपने आप में महत्वपुर्ण नहीं है कि उनको शेयर जो 5% दिया गया वो मार्च के पहले दिया गया या मार्च के बाद दिया गया अक्टूबर के पहले दिया गया मार्च और अक्वर के दर्मियान में दिया गया नहीं दिया गया ये मैं मानता हूँ कि बहुत अपने आप में बड़ा इश्यू नहीं है इश्यू यह है कि प्रप्राइटी के पॉइंट अब यू से मिनिस्टीरियल रिस्पॉंसिबिलिटी के पॉइंट अब यू से चेर्मन है जो अप्रूफ करते हैं इन सौदों को उनके पुत्र इसमें 5% शेर ले लें यह conflict of interest और आप जानती हैं कि सदन में जब भी conflict of interest होता है तो सदसिकों खड़े होके कहना पड़ता है कि conflict of interest है और इसलिए हम इस पर विचार नहीं करेंगे और सरकार में एक परंपरा जिस परंपरा के नुसार अगर मंत्री महसूस करते हैं कि conflict of interest है तो वो अपने को रेक्यूस कर लेते हैं यानि कि उससे अलग कर लेते हैं कि हम इस विशे से या इस फाइल से दीन नहीं करेंगे यहां पर इस तरह की कोई बात नहीं हुई और वित मंत्री ने उस समय के चाहे मार्च में चाहे ऑक्टूबर में इस डीन को अपनी मंजूरी दी FITB के चर्मन की हैसियत से तो मैं आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि ये बहुत ही गंभीर विशे है और मैं चाहूंगा कि सदन के नेता वित मंत्री महोदे जो इस पूरे विशे से संबंदित हैं वो इसके बारे में अगर वित मंत्राले का और सरकार का पक्ष रखें तो बहतर होगा और फिर उसके बाद हम लोग इस निशकर्ष पर पहुंचेंगे सही हुआ गलत हुआ लेकिन मुझे लगता है कि प्राइम अफेस प्रथम गर्श्या जो कुछ हुआ वो एक भैंकर भोटाला हुआ है इस देश में और सरकार को पूरी तरह से खुल पर सामने आना चाहिए और इस बात के उपर परदा नहीं डालना चाहिए यही मैं आप से झालना चाहिए